Modern Baba को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
यदि सूरज गर्म है तो Space ठंडा क्यों है? This video is brought to you by Haim Films. सबसे पहले आपको यह जानने की ज़रूरत है कि Space ठंडा नहीं है क्योंकि इसका Temperature ही नहीं है। टेक्निकली Temperature मेजर करता है कि एटम्स और मॉलिक्यूल्स कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए Space में चीज़ें जैसे कि planet, stars, dust clouds, spaceships और एस्ट्रोनॉट के पास Temperature होता है क्योंकि वे सभी एटम्स और मॉलिक्यूल से बने होते हैं। लेकिन यहाँ तक कि एम्प्टी Space में एटम्स होते हैं, हालांकि ज़्यादा नहीं। Stars और प्लैनेट से दूर डीप Space थीन गैस से भरा होता है जो Space में वन एटम पर स्पूनफुल होता है। इसके अपोजिट पृथ्वी पर वन स्पूनफुल हवा में सौ अरब से अधिक मॉलिक्यूल्स होते हैं। बिल nye कहते हैं कि बहुत पतली गैस का Temperature तीन केल्विन के आसपास होता है। हालांकि साइंटिस्ट केल्विन को प्लूरलाइज या कैपिटलाइज नहीं करते हैं। इसका मतलब है कि एब्सोल्यूट ज़ीरो से तीन डिग्री ऊपर। एब्सोल्यूट ज़ीरो सबसे ठंडा Temperature है जिस पर मॉलिक्यूल्स और एटम्स का मूवमेंट पूरी तरह से बंद हो जाता है। गैलेक्सी का हमारा छोटा कोना। अब इस सवाल का आसान सा जवाब है कि अंतरिक्ष का आकार अकल्पनीय रूप से बड़ा है। दो तारों के बीच इतनी दूरी होती है कि उनकी गर्मी एक दूसरे तक पहुंचने के पहले बीच में ही एब्सोल्यूट ज़ीरो हो जाती है। पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर बैठा हमारा सूरज हर second one trillion megaton bomb के बराबर ऊर्जा पंप करता है। इस ब्रह्मांड की सबसे तेज गति से चलने वाली चीज लाइट की रफ्तार तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है। उसे भी हमारे धरती तक पहुंचने में आठ मिनट लग जाते हैं। यदि आप हमारे प्लैनेट तक पहुंचने के लिए सबसे करीबी सितारे से लाइट का वेट करना चाहते हैं तो आपको लगभग साढ़े चार साल तक वेट करना होगा। पृथ्वी के बारह लाइट ईयर्स के भीतर सिर्फ पच्चीस तारे। और लाइट ईयर्स के आइडिया को समझने के लिए जान लें कि एक लाइट ईयर लगभग साढ़े नौ ट्रिलियन किलोमीटर के बराबर होता है। इसलिए सूर्य पृथ्वी से केवल zero point zero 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 one six light years दूर है। अगर आपको अभी भी समझ नहीं आया है तो यह समझें कि मिल्की वे गैलेक्सी का हमारा एक छोटा सा कोना भी इतना विशाल है जिसमें किसी भी डायरेक्शन में एक सौ टेन ट्रिलियन किलोमीटर के अंदर सिर्फ पच्चीस तारे।
मिल्की वे गैलेक्सी एक लाख लाइट ईयर डायमीटर का है और इसमें सौ अरब से अधिक तारे हैं। मिल्की वे और हमारे near by galactic Andromeda galaxy के बीच का डिस्टेंस पच्चीस लाख लाइट ईयर्स है। सभी गैलेक्सीज और Stars के साथ खाली अंतरिक्ष को भरने में ऐसा लगता है जैसे अंतरिक्ष एक सौना होना चाहिए, खास करके क्योंकि हमारा विशालकाय सूरज भी बाकी तारों की अपेक्षा एक छोटा सा बौना ही है। कुछ तारों का मास हमारे सूर्य से साठ गुना अधिक है और सतह का तापमान लगभग पैंतालीस हजार डिग्री फ़ारेनहाइट है। हालांकि फैक्ट यह है कि ऑब्जर्वेशन universe में सबसे आम temperature दो पॉइंट सात केल्विन है, लगभग साढ़े चार सौ डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर। सबसे ठंडा प्रिंसिपल टेम्परेचर ज़ीरो केल्विन है। यह समझना ज़रूरी है कि अंतरिक्ष अपने आप में ठंडा नहीं है, लेकिन उसी तरह से जैसे हम इसे समझते हैं, Space बस खाली है। रेडिएशन वर्सेस डिस्टेंस। एक परफेक्ट वैक्यूम में कोई Temperature नहीं होता है क्योंकि गर्मी के लिए उसमें मॉलिक्यूल्स ही नहीं होते हैं। हालांकि गर्मी को रेडिएशन के थ्रू ट्रांसफ़र किया जा सकता है। जब सूर्य से रेडिएशन अंतरिक्ष में बाहर निकलते हैं तो उस रेडिएशन की इंटेंसिटी लगभग चौंतीस million watt per square kilometre के बराबर होती है। जब तक यह ऊर्जा पृथ्वी तक पहुंचती है तब तक इसकी तीव्रता तेरह सौ सत्तर वाट पर स्क्वायर मीटर ही रह जाती है। मैं आपके लिए कैलकुलेट करूंगा और आपको बताऊंगा कि हमारे प्लैनेट पर पहुंचने तक सूर्य की किरणों की इंटेंसिटी सैंतालीस हजार गुना कमजोर कैसे है। रेडिएशन एनर्जी में reduction zero point zero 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 one six light years की डिस्टेंस पर होती है। एग्जाम्पल के लिए प्लूटो सूर्य से लगभग पाँच पॉइंट आठ सात बिलियन किलोमीटर दूर है और उस प्लैनेट के सरफेस का तापमान जो हमारे सूर्य से शायद कोई रेडिएशन प्राप्त करता है एब्सोल्यूट जीरो से सिर्फ तैंतीस डिग्री अधिक है। सूर्य का लगभग सभी रेडिएशन उस समय तक चला जाता है जब तक यह हमारे गैलेक्सी को छोड़ देता है। हमारी गैलेक्सी में Stars के बीच के जगह में रेडिएशन एनर्जी और भी अधिक कम हो जाती है, जिससे इंटरस्टेलर गैसेस का एवरेज टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो से लगभग दस डिग्री ही ऊपर होता है। Space में सबसे कम टेम्परेचर का फिगर दो पॉइंट सात केल्विन है। गैलेक्सी और universe के बीच विशालकाय खाली जगह है। बिग बैंग से बचे हुए रेडिएशन, जिसे कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन कहा जाता है, इसका टेम्परेचर दो पॉइंट सात केल्विन है, जो अंतरिक्ष के तापमान को एब्सोल्यूट जीरो से ऊपर रखता है। जैसा कि इस वीडियो में दिखाया है, Space ठंडा या गर्म नहीं है। यह किसी ऑब्जेक्ट को गर्म करने के लिए रेडिएशन के लिए भी बहुत बड़ा है। यदि आप एक ब्लेजिंग स्टार पर कम ऊंचाई में परिक्रमा करते हैं तो निश्चित रूप से आपको Sun टैन हो जाएगा और आप एक भुंजा जाने वाली छुट्टी मनाएंगे।
अंतरिक्ष में गैस ठंडा क्यों है? यदि आप अंतरिक्ष में सूर्य और अगले सबसे करीबी तारे प्रॉक्सिमा सेंचुरी के बीच हैं तो आप लगभग दोनों तारों से दो पॉइंट एक लाइट ईयर्स दूर होंगे। दो पॉइंट एक लाइट ईयर्स दूर किसी स्टार से आपको कितनी गर्मी मिलती है? बहुत ज़्यादा नहीं। चलो थोड़ा गणित लगाते हैं। सूरज का heat output three point eight into ten to the power twenty six watt है। यह लगभग three point eight into ten to the power twenty three एक किलोवाट के इलेक्ट्रिक हीटर का यूज़ करने के बराबर है। तो हाँ, सूर्य गर्म है, लेकिन अगर आप इससे दो पॉइंट एक लाइट ईयर्स दूर हैं तो यह सब गर्मी दो पॉइंट एक लाइट ईयर्स या two into ten to the power sixteen metres के रेडियस में फैल जाती है। इससे पहले कि आप तक पहुंचे, उस स्फीयर का surface area five into ten to the power thirty three square metres है। आपके शरीर का सरफेस एरिया कम से कम सूर्य के साइड वाला पार्ट लगभग एक स्क्वायर मीटर है। तो आप सूर्य के गर्मी के ten to the power thirty थ्रीवें हिस्से को प्राप्त करते हैं। यह zero point zero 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 seven six watts है। लगभग एक किलोवाट हीटर की हीट के लगभग तेरह अरब हिस्से के रूप में है। लेकिन सूर्य के पास Space ठंडा क्यों है? जब से यही तो सवाल है ना। यदि आप सूर्य से लाइट ईयर्स नहीं बल्कि मात्र पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर हैं, जो हमारी और सूर्य के बीच की दूरी है, तो सूरज की गर्मी काफ़ी अधिक कॉन्सेंट्रेटेड है, तेरह सौ अड़सठ वाट्स पर स्क्वायर मीटर। दूसरे शब्दों में, यदि आप सीधे सूर्य के किरणों में अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर तैरते हैं तो आपके पास एक पूरी इलेक्ट्रिक हीटर है जो इसकी सारी गर्मी को सीधे आपके बॉडी पर फोकस करती है। तो हाँ, अगर आप सूर्य के पास डायरेक्ट सनलाइट में हैं तो आप ठंडे नहीं होंगे। यही कारण है कि हमारे पास स्पेस सूट हैं। वैक्यूम से बचाने के अलावा वे आपको फ्राई होने से भी बचाते हैं। पृथ्वी की ऑर्बिट में डायरेक्ट सनलाइट से ऑब्जेक्ट्स लगभग एक सौ बीस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म हो जाती है। और फिर भी एक पैराडॉक्स है कि आपको ठंड की जकड़न से बचाने के लिए भी स्पेस सूट्स की ज़रूरत है। अर्थ की ऑर्बिट में भी अंतरिक्ष बहुत ठंडा हो सकता है। ऐसा कैसे? पृथ्वी पर यदि आप धूप से छांव में जाते हैं तो अचानक से जम नहीं जाते। उसका कारण यह है कि आपके आसपास हवा में बहुत सारी गर्मी अभी भी जमा है। अंतरिक्ष में अगर आप सनलाइट से बाहर निकलते हैं और स्पेस स्टेशन के चारों ओर घूमते हैं तो वहाँ कोई एयर नहीं है और कोई हीट नहीं है। पृथ्वी पर नीचे यदि आप एक भयंकर हवा या ठंडे समुद्र में हैं तो आप बहुत तेज़ी से गर्मी लूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हवा और पानी इसे आपके बॉडी से उठाकर दूर ले जाती है। Space में हीट को दूर ले जाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए आप इसे रेडिएशन द्वारा खो सकते हैं, लेकिन कंडक्शन द्वारा नहीं।
दोस्तों, अंतरिक्ष कितना रोचक लगता है, है ना? लेकिन हम इसको महसूस नहीं कर पाते। लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे products बताने वाला हूँ जिसका डिस्क्रिप्शन आप लिंक में देख सकते हैं। वो कुछ बुक्स हैं और कुछ अन्य ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप अपने घर में अगर लगाते हैं, पढ़ते हैं, तो आप अंतरिक्ष को और करीब से समझ पाएंगे, उसको थोड़ा सा महसूस कर पाएंगे। उसको देखने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन को देखें और उसके लिंक को फॉलो करें। दोस्तों, आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें और इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से शेयर करें, अपने ग्रुप्स में शेयर करें। इतनी रोचक जानकारी मुझे यकीन है कि हर किसी को पसंद आएगी। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।